क्या आप जानते हैं कि 8 अप्रैल को पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान एक अनोखा खगोलीय नज़ारा दिखाई देगा? यह सिर्फ कोई खगोलीय घटना नहीं है, बल्कि शैतान धूमकेतु की दुर्लभ उपस्थिति है। इस दिलचस्प धूमकेतु को बहुत पहले खोजा गया था और इस पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान हमारे आकाश की छाया से अट्ठारह बारह निकलेगा। इसका पथ नक्षत्रों को पार करते हुए सूर्य के पास ले जाएगा। एंड्रोमेडा और मीन राशि के लोग इसे वास्तव में दिव्य बैले बनाते हैं। लगभग इकहत्तर वर्ष की परिक्रमा अवधि के साथ ये कुछ और दूर के दौरे करते हैं। मार्च के मध्य में यह तारामंडल क्षेत्रों में सूर्य के करीब होगा और फिर अप्रैल के मध्य में बृहस्पति के पास से गुजरते हुए वृषभ राशि में प्रवेश करेगा। यह टिप्पणी सूर्य से लगभग 27 डिग्री होगी और ग्रहण के दौरान उज्ज्वल बृहस्पति के करीब होगी। तो वास्तव में यह क्या है शैतान धूमकेतु और यह क्यों बन रहा है? अठारह बारह डेविल्स में खोजी गई ऐसी भव्य उपस्थिति, इसे कॉमिक कॉन्स ब्रूक्स के नाम से भी जाना जाता है। ये लगभग इकहत्तर वर्षों की कक्षीय अवधि के साथ एक उच्च प्रकार की लघु अवधि की टिप्पणी है। ये टिप्पणी एक खगोलीय पथिक रही है जो सबसे बाहरी क्षेत्रों से अपनी गोल यात्रा कर रही है। हमारे सौर मंडल को हमारे बेटे के पास आंतरिक गर्भगृह। क्या आप जानते हैं कि 8 अप्रैल को पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान एक।